गाइस 67वीं बीपीएससी देखिए 8 मई को जो एग्जाम था वो हो चुका है cancel, you all know that. और री एग्जाम की अब अगर हम बात करें, जो 8 मई वाला एग्जाम हुआ था 67वीं का, इसका री एग्जाम कब तक होगा? तो आयोग ने अभी कल ही अनाउंस किया है, ये बोला है कि इनको कम से कम 3 महीने का समय चाहिए। जैसा कि मैंने आपको बोला था कि कम से कम देखिए 2 से 3 महीने का समय जाएगा री एग्जाम कंडक्ट करवाने में, क्योंकि सारा प्रोसीजर बिल्कुल स्टार्टिंग से करना है, सिवाय फॉर्म भरवाने को छोड़ के। बात करते हैं 67वीं बीपीएससी में। देखिए एक तरीके से आपके पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है और बिल्कुल ही इसको पॉजिटिवली लीजिए कि आपका जो ये री एग्जाम होगा, इस बीच में आपको 2-2.5 महीने का दोबारा चांस मिल गया। आप अपने पुराने क्वेश्चन पेपर को एनालाइज कर सकते हैं, वहां आपने किस पोर्शन में गलती किया है, दूसरा उसको दोबारा से तैयार कर सकते हैं। आज का video काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसलिए इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि देखिए 37 Topics मैं इसमें बताऊंगा, 37 ऐसे Topics बताऊंगा जो कि मोस्ट रिलेवेंट और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर सिर्फ आप इन 37 टॉपिक को करते हो इन सारे सब्जेक्ट से, तो मैं आपको ये दावा करके बोलता हूं कि आपका रिजल्ट डेफिनेटली आएगा और बेहतरीन आप परफॉर्म करोगे। ये सारे जो Topics होंगे देखिए ऊपर से घटते हुए क्रम में रहेंगे, यानी कि जो सबसे ऊपर टॉपिक रहेगा वो वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा, उसमें से ज्यादा क्वेश्चन जो है आयोग पूछता है। और ये जो video रहेगा, ये जो Topics जो मैं बात करूंगा, ये सारे के सारे 67वीं बीपीएससी, यानी कि इसको पॉइंट आउट करेगा तो रहेगा ही, लेकिन बीपीएससी जो अपने एग्जाम जिस हिसाब से लेता है 65वीं 66वीं के आकलन के आधार पे और 67वीं का जो भी जो एग्जाम हुआ है, जो पेपर लीक हो गया था, इन सब के आधार पे ये पूरा एनालिसिस बनाया गया है। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। हे एवरीबॉडी, जय हिंद, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. तो चलिए इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिएगा सबसे पहला जो हमारा यहाँ पे पोर्शन आएगा वो ज्योग्राफी का पोर्शन यहाँ से हमारा आता है। ज्योग्राफी में अपने को क्या क्या देखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप समझिएगा कि ज्योग्राफी में हम लोगों को क्या क्या यहाँ पे देखना है, राइट। ध्यान दीजिएगा, देखिएगा तो ज्योग्राफी में सबसे पहले आप जो है यहाँ पे देखिए सेंसस को आप लोग करेंगे, यानी कि जनगणना, ठीक है ना। सबसे पहले जनगणना को आप लोग देखेंगे। अब जनगणना जो है ध्यान दीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है, बिहार और साथ ही साथ भारत, यानी कि नेशनल जनगणना, ठीक है। तो आपको सेंसस देखना है और सेंसस आपको दोनों ही परिप्रेक्ष्य में देखने हैं, बिहार और भारत दोनों ही तौर पे आपको यहाँ पे देखना है, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ से देखिएगा डाटा पूछता है। इस बार के भी जो 67वीं का जो एग्जाम हुआ है तो यहाँ जनगणना से रिलेटेड डाटा आपसे पूछा था। I hope आप सभी को याद रहेगा। नेक्स्ट देखिएगा ज्योग्राफी की यहाँ बात हो रही है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट जो हमारा यहाँ पे पॉइंट रहेगा, नेक्स्ट देखिए आइलैंड है ना, महाद्वीप यहाँ पे आपको देखना है, महाद्वीप। साथ ही साथ देखिए रेगिस्तान, ठीक, और उसके बाद अगर हम बात करें तो जो है आइलैंड्स, यहाँ पे देखिएगा आप लोग, ठीक है, आइलैंड्स, ठीक है ना। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये तीनों चीजों पे फोकस करके, क्योंकि आप सब जानते हो इस बार महाद्वीप, पठार, इन सब से रिलेटेड काफी चीजें पूछा था। उसके बाद देखिए खनिज संसाधन से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, है ना, खनिज से, जिसको इंग्लिश में हम लोग क्या बोलते हैं, मिनरल्स, ठीक। तो आप इस पे फोकस करेंगे क्योंकि यहां से रिलेटेड क्वेश्चन काफी रहते हैं। आपको यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बहुत इंपॉर्टेंटली आपको यहाँ पे फोकस करना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट हमारा रहेगा माउंटेन्स, पासेज एंड प्लेट्यूज, है ना, पर्वत, पठार, है ना, और यहाँ प्लेट्यूज आपको देखना है, पर्वत, पठार, पहाड़ियां, ये सब आपको देखना है। आपने यहां देखा होगा इस बारी का इंपॉर्टेंटली था ये, एकदम पर्वत पठार से रिलेटेड इस बार ज्योग्राफी में दो तीन क्वेश्चन पूछा था, दो तीन क्वेश्चन। तो यहां पे देखिएगा, सबसे पहले जैसा कि मैंने बोला था घटते क्रम में रहेगा, तो जनगणना, महाद्वीप, रेगिस्तान, ठीक है, ये वाला जो दोनों पोर्शन है ना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहां से ज्यादातर क्वेश्चन आपके देखने मिलते हैं ज्योग्राफी वाले पोर्शन में। और ये ज्योग्राफी आपका बिहार का भी यहां से कवर अप होगा, बिहार के भी परिप्रेक्ष्य में आपको यहां से पढ़ना है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात कर लें पर्वत के बाद, देखिए यहाँ पे नदी, इसको देखना है, और साथ ही साथ बांध, नदी और बांध परियोजना जो है, ये दो चीजें आपको देखना है। नदी और बांध जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको देखना है। उसके बाद हमारा आता है, देखिएगा क्या आता है, वेरी इंपॉर्टेंट है क्लाइमेट, ठीक है ना, क्लाइमेट यानी कि वातावरण, ठीक है। फिर आता है सॉइल यानी कि मिट्टी, और फिर हमारा आता है कैपिटल्स, वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए ये इंपॉर्टेंट इसलिए हम बोल रहे हैं क्योंकि ये देखिए इससे क्वेश्चन पूछ देता है, हाँ रेगुलर बेसिस पे नहीं पूछता है, कभी कभी इस पे फोकस्ड ये पूछता है। यहां ब्रैकेट में लिख लो आप कि ये कभी कभी ये पूछता है। जैसा कि आपने ध्यान दिया होगा छियासठवीं में इससे क्वेश्चन था, छियासठवीं में इससे क्वेश्चन था कि भैया उसमें क्वेश्चन था कि पर्टिकुलर, जैसे आप ध्यान देते होंगे अफ्रीकी देश वगैरह का जो है ना, सीधा सीधा वो पूछ देगा इसका कैपिटल कौन सा है, इस देश का राजधानी कौन सा है। तो ये आपको यहाँ पे फोकस रखना है और ये कहीं ना कहीं आपको ध्यान में भी रखना है, पूछता है यहां से। बिहार स्पेशल पे आते हैं हम लोग, देखिएगा बिहार स्पेशल में क्या क्या पूछता है, इस पे हम लोग चलिए देखते हैं।
बिहार स्पेशल में देखिएगा हिस्ट्री पोर्शन पहले हम उठाते हैं। देखिए हिस्ट्री में इसमें देखिए एंसेंट, ठीक है, एंसेंट के बाद देखिए इसमें मिडाइवल एंड then after इसमें आ जाएगा मॉडर्न हिस्ट्री। इसमें देखिएगा तो अब मॉडर्न में क्या क्या पूछता है, मॉडर्न देख लीजिएगा। मॉडर्न में जैसे कि जयप्रकाश नारायण से रिलेटेड पॉइंट्स और बातें पूछ लेगा। उसके बाद देखिए चंपारण सत्याग्रह से रिलेटेड बात पूछ लेगा आपसे। अठारह सत्तावन वेरी इंपॉर्टेंट, यहां से एक क्वेश्चन तो रहता ही है, है ना, वीर कुंवर सिंह से रिलेटेड अठारह सत्तावन से रिलेटेड पूछे बा, बातें पूछ लेगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, मॉडर्न में आपको इन सारी चीजों को देखना है। एंसेंट में बौद्ध जैन, है ना, बौद्ध जैन के बाद गुप्त, ये तीन चीजें वेरी इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा, ठीक है। और संगति वगैरह कब हुआ, कौन सा हुआ, ये इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, देख लीजिएगा। ज्योग्राफी में अगर हम बात कर ले, देखिएगा ज्योग्राफी में, ज्योग्राफी में आपको क्या देख लेना है, तो बिहार के परिप्रेक्ष्य देख लेना है, सेंसस देख लेना है ज्योग्राफी में। उसके बाद वेरी इंपॉर्टेंट मैप स्टडी आपको करना है। मैप में आपको क्या देखना है, मैप में सबसे पहले तो बिहार का पर्वत आपको देख लेना है, बिहार का पर्वत, पहाड़, पठार किधर है, और नदी है ना, नदी वगैरह का जो मैप है प्रॉपर इसको देख लीजिएगा। यहां से रिलेटेड यहाँ पे और चीजें पूछेगा। और उसके बाद मिनरल्स, इस पे खास करके आप लोग फोकस कीजिएगा। बिहार में मिनरल्स कहाँ कहाँ, किस पहाड़ी में कौन सा मिनरल होता है, पाया जाता है, ये सब ध्यान रखिएगा। करंट की बात करें तो भाई ये तो बुक्स ही आता है, आप या तो स्पीडी का आप ले सकते हो करंट, स्पीडी वगैरह करंट का जो है बिहार स्पेशल आ जाता है, या तो फिर अभी जैसे Edu Teria का भी निकला था, और इसके अलावा भी काफी सारे कोचिंग्स अपना पर्सनल प्राइवेट नोट्स भी निकालते रहते हैं, आप लोग उसको प्रेफर कर सकते हो। चौथा पॉइंट में हम रखेंगे, देखिए बजट यहाँ पे आएगा, ठीक है, ठीक है, बजट एंड यहाँ पे उसके बाद आ जाएगा इकोनॉमिक सर्वे, ठीक है, इकोनॉमिक सर्वे ऑफ बिहार, ठीक है ना, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। बजट आ जाएगा and economic survey of Bihar. अब यहाँ बात करते हैं, बच्चे पूछते हैं कि सर कौन सा इकोनॉमिक सर्वे देखना है। देखिए आप फोकस रहिएगा और ध्यान रखिएगा कि आपको करंट ही इकोनॉमिक सर्वे देखना है, आप एकदम ध्यान रखिएगा करंट इकोनॉमिक सर्वे आपको देखना है। 2021 और 22 का जो है आप करंट इकोनॉमिक सर्वे देखेंगे, तो इसमें आपको कंफ्यूज होना नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिएगा नेक्स्ट हमारा very important, very very important हमारा जो यहाँ पे आता है पार्ट, ये आ जाता है हमारा हिस्ट्री का। देखिए इसमें से लगभग 30 से 35 सवाल आपसे पूछे जाते हैं, 30 से 35 सवाल, आंकड़ा कम नहीं है, बहुत बड़ा आंकड़ा है, 30 से 35 सवाल बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हिस्ट्री में हम लोग जो बात अगर करेंगे तो हिस्ट्री में ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एसेंट हिस्ट्री का। एसेंट हिस्ट्री में देखिए सबसे पहले जो बीपीएससी का फोकस होता है किधर होता है, बीपीएससी का फोकस होता है बुद्धिज्म में, ठीक है, बुद्धिज्म में इनका फोकस होता है। उसके बाद देखिए जैनिज्म में, यानी बुद्ध और जैन में इनका फोकस होता है, ठीक है। यहां से इनसे रिलेटेड सारी चीजें आपको बेसिक से लेकर एडवांस तक आपको देख लेना, मतलब इनका बचपन का नाम क्या था, गृह त्याग कब किया, ज्ञान की प्राप्ति कब हुई, कब इनका डेथ हुआ, पहला जो है इनका चेला कौन था, ये सब कुछ आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए इंपॉर्टेंट जो है चीज है कि ये देखिए ध्यान रखिएगा, ये पूछते हैं फिर हड़प्पा के बारे में, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता, ठीक है, हड़प्पा के बारे में बहुत इंपॉर्टेंटली ये पूछते हैं। उसके बाद ये लोग फिर ध्यान देते हैं मौर्य पर, ठीक है, मौर्य पर ये लोग ध्यान देंगे, मौर्य साम्राज्य। इसमें मौर्य साम्राज्य में देखिए इनका जो है संस्कृति, ठीक है, सिक्का वगैरह इनके टाइम में क्या क्या हुआ डेवलप, ये सब देख लीजिएगा। और कौन सा जो है सो आ, वंश वगैरह सब पे, मौर्य वंश के अंतर्गत कौन कौन से और आए, इन सब पे काफी फोकस करते हैं। तो ये सब आपको अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद ये लोग आ जाते हैं भैया, देखिए फिर ये लोग आ जाते हैं मौर्य के बाद गुप्त डायनेस्टी पे, ठीक है, गुप्ता साम्राज्य पे, इस पे ये लोग आ जाते हैं गुप्ता साम्राज्य पे। गुप्ता के बाद फिर देखिए हर्षवर्धन भी आ जाएंगे इसी में, थोड़ा सा इस पे भी इनका फोकस रहता है, तो गुप्ता के बाद थोड़ा हर्षवर्धन भी देख लीजिएगा, हर्षवर्धन से रिलेटेड चीजें पूछते हैं। तो ये जो है इनका अगर हम बात करें, देखो ये एसेंट जो है हिस्ट्री से इनका संबंध यहाँ पे मैं बोलूंगा, ठीक है, एसेंट हिस्ट्री। तो ये जो है चार टॉपिक ऐसे हैं जिनको आपको बिल्कुल अच्छे से रट के रखना है। क्वेश्चन का उधर ही फोकस रहता है, बीपीएससी का उधर ही ज्यादा फोकस रहता है। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट हमारा जो है इसके बाद आता है देखिए दिल्ली सल्तनत, ठीक है ना, दिल्ली सल्तनत, ठीक है, दिल्ली सल्तनत यहाँ पे पूछेगा। मिडाइवल के हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। दिल्ली सल्तनत में देखिएगा, ध्यान रखिएगा, गुलाम, ठीक है, गुलाम वंश पूछेगा। उसका देखिए खिलजी पूछेगा, खिलजी वंश। खिलजी वंश में भी इनका कुछ स्पेसिफिक है, फिक्स्ड है, जैसे कि अलाउद्दीन पे ज्यादा फोकस इसका रहता है, बाजार नियंत्रण प्रणाली और उसके द्वारा बहुत सी चीजें स्टार्ट करी तो उस पर फोकस रहता है। फिर तुगलक आ जाएगा, तुगलक में तुगलक में देखिएगा फिरोज शाह तुगलक और मोहम्मद बिन तुगलक, इन पे इनका खासकर फोकस रहता है। तो ये दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत ये सब आ जाएंगे। उसके बाद देखिए फिर ये लोग का ध्यान होता है मुगल पे, मुगल से क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, है ना। मुगल में इनका फोकस कहाँ कहाँ रहेगा, तो मुगल में खासकर ये लोग का फोकस रहता है अकबर के ऊपर, ठीक है। अकबर के बाद देखिए शाहजहां, ठीक है, शाहजहां, और उसके बाद जो है फोकस जाता है, अगर हम बात करें औरंगजेब हो गया, ठीक है, औरंगजेब के ऊपर रहता है, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा इसमें जो है इनके कल्चर वगैरह को भी पूरा अच्छे से देख लीजिएगा, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं। उसके बाद आगे बढ़ेगा मिडाइवल में, तो देखिए मिडाइवल में फिर क्या पूछेगा, विजयनगर साम्राज्य, ठीक है, विजयनगर एंड फिर उसके बाद आता है बहमनी साम्राज्य, है ना, बहमनी साम्राज्य आ जाता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट देखिएगा, लूसेंट क्राउन कहीं भी आप देख लीजिएगा, वहां पे एक पोर्शन रहता है medieval history related books and authors का, ठीक है, बुक्स एंड ऑथर्स, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको वीवीआई करके नोट डाउन कर लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा ये इंपॉर्टेंट है। चलिए इसके आगे अगर हम लोग बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा, अगर इसके आगे हम लोग बढ़ते हैं, इसके आगे और क्या क्या अपने को देखना है। इसके आगे फिर देखिए आपको देख लेना है गांधी ईरा, ठीक है, गांधी ईरा को अच्छे से देखना है। गांधी ईरा में क्या क्या आता है, देखिए गांधी ईरा में आएगा चंपारण सत्याग्रह, ठीक है, चंपारण सत्याग्रह के बाद फिर भारत छोड़ो आंदोलन यानी क्विट इंडिया मूवमेंट आ जाएगा। उसके बाद क्या आ जाएगा, नॉन नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट, ठीक है। इसके बाद क्या आ जाएगा, सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट, है ना, सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट ये आ जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं गांधीयन इरा से, और इसको अच्छे से लग के पढ़िएगा, यहां से क्वेश्चन ज्यादा मात्रा में पूछता है। फिर क्या आ जाएगा देखिए, फिर हमारा आ जाएगा क्या, फिर हमारा आ जाएगा देखिए कांग्रेस आ जाएगा, है ना, कांग्रेस और उसके जो रिलेटेड जो बैठक वगैरह हुआ है, है ना, और खास करके मॉडरेट फेज आपको देख लेना है। मॉडरेट फेज में कौन सा आ जाएगा, ठीक है, देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, मॉडरेट फेज में आपको आ जाएगा 1905 के बाद वाला हिस्सा जो है अच्छे से देख जाइएगा, 1905 के बाद वाला हिस्सा अच्छे से देख जाइएगा, ठीक है। उसके बाद जनजाति वगैरह इन सबको अच्छे से पढ़ जाइएगा आप, है ना, जनजाति यहां से क्वेश्चंस रहते हैं जनजाति से। उसके बाद देखिए आगे जो है रेवोल्यूशनरी जो नेशनलिस्ट होते हैं, जो हमारे जो आ, क्रांतिकारी होते हैं, क्रांतिकारियों के बारे में पूछता है, ठीक है, क्रांतिकारी, क्रांतिकारी जैसे कि अगर हम बात कर लें रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है, टैगोर हो गया, ठीक है, सैफुद्दीन किचलू हो गया, उसके बाद देखिए बोस साहब हो गए, सुभाष चंद्र बोस, उसके बाद देखिएगा चंद्रशेखर आजाद हो गए, एंड उसके बाद अगर हम बात करें जैसे भगत सिंह, ठीक है, एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो इन सारे लोगों पे आपको खास करके फोकस रखना है अपना प्रॉपर अच्छे से ध्यान।
नेक्स्ट अगर हम पॉइंट की बात करें, देखिए नेक्स्ट में ब्रिटिशर्स की अगर हम बात कर ले, ठीक है, ब्रिटिशर्स वो कब भारत में आए, ठीक है, तो ये वाला पॉइंट पे बीपीएससी का थोड़ा सा कम ध्यान रहा है, अगर आप लोग ध्यान देंगे तो। तो ब्रिटिशर्स कब भारत में आए ये कम थोड़ा ध्यान, लेकिन आप इसको देख लीजिए क्योंकि इससे कभी-कभी क्वेश्चन पूछते रहता है। लेकिन यहाँ पे ब्रिटिशर्स की जो है ध्यान रखिएगा, आप खास करके ये ध्यान रखिएगा कि इनकी इकोनॉमिक पॉलिसी कैसी रही थी, है ना, इकोनॉमिक पॉलिसी ब्रिटिशर्स की कैसी रही थी, ठीक है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट ब्रिटिशर्स में यहाँ पे देखिए गवर्नर जनरल जो है ना, गवर्नर जनरल्स को अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है।
इनको अच्छे से देख लीजिएगा आप। नेक्स्ट देखिएगा आप लोग, अगर हम बात करें कि रिलीजियस जितने भी चीजें हैं, रिलीजियस मूवमेंट जो हुए हैं, है ना, रिलीजियस मूवमेंट आप यहाँ पे लिख लीजिए, रिलीजियस मूवमेंट, ठीक है। इसमें रिलीजियस मूवमेंट्स में ध्यान रखिएगा, सिर्फ हिंदू मूवमेंट में मत याद फोकस कीजिएगा, इसमें आपका जो है आर्य समाज हो जाता है, ठीक है, और राजा राम मोहन रॉय, है ना, राजा राम मोहन रॉय, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि ईसाई, पारसी, ठीक है, पारसी, मुस्लिम, इन सब ऐसे ऐसे जो धर्म है इनके ऊपर मतलब रिलीजियस मूवमेंट जितने भी हुए हैं इन पे खास करके आप लोग फोकस रखेंगे। फिर देखिए इंपॉर्टेंट चीज है, इंपॉर्टेंट जो पत्र पत्रिकाएं जो हैं, है ना, पत्र पत्रिकाएं कौन किसने कौन सी पत्र पत्रिकाएं निकाली हैं, एनी बेसेंट, महात्मा गांधी, राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू, मतलब इनके द्वारा जो पत्र पत्रिकाएं निकाली गए हैं और एजुकेशनल पत्र पत्रिकाएं और जो आजादी से रिलेटेड पत्र पत्रिकाएं थे, बेसिकली पत्र पत्रिकाएं, इनका खास करके ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इससे पूछता ही पूछता है एक क्वेश्चन एकदम पूछता है। और उसके बाद देखिए पार्टीशन जो है, यानी कि विभाजन के टाइम का जो है चीज थोड़ा सा ये भी है ना, थोड़ा सा इस पे फोकस करना है, क्योंकि इस पे उतना कुछ बीपीएससी का खास फोकस नहीं रहता है। इस पे यूपीएससी यूपीपीसीएस का फोकस रहता है, लेकिन बीपीएससी का कुछ खास फोकस इस पे नहीं रहता। लेकिन आपको देख लेना है, जैसे कि आ, आजादी के समय में कांग्रेस के जो है कौन थे, उस समय जो है अध्यक्ष कौन थे, और आखिरी जो है गवर्नर जनरल कौन रहा है, प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन रहा है, ऐसे ऐसी चीजों पे आप खास करके फोकस रखिएगा। तो ये पार्टीशन के टाइम के आसपास का जो चीजें जो है ना, ये यहाँ से रिलेटेड कुछ चीजें ऐसे ऐसे ये लोग पूछ लेते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग, हमारा देखिए नेक्स्ट है इकोनॉमिक्स पोर्शन। इकोनॉमिक्स पोर्शन में ध्यान दीजिएगा क्या क्या ये पूछता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिएगा इकोनॉमिक्स पोर्शन में पहले एग्रीकल्चर पूछ लेगा, है ना, एग्रीकल्चर ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एग्रीकल्चर यानी कि कृषि, ठीक है। आप देख लीजिएगा, कुछ अगर टाइपिंग राइटिंग स्पेलिंग मिस्टेक हो तो माफ कर दीजिएगा। तो यहां से रिलेटेड काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछते हैं इकोनॉमिक्स में, खास करके आप लोगों ने ध्यान दिया होगा कृषि से रिलेटेड, एग्रीकल्चर से रिलेटेड काफी ज्यादा सवाल यहाँ पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे इकोनॉमिक्स में अब जो इंपॉर्टेंट एक चीज बन जाता है क्या, तो देखिए बजट यहाँ पे पूछेगा, इसमें बजट से रिलेटेड चीज पूछता है। अच्छा, बजट से रिलेटेड चीज क्या पूछेगा, बजट से रिलेटेड इसमें टैक्सेशन से जो है ना चीजें यहाँ पे मिला के पूछता है। बजट में टैक्सेशन से रिलेटेड चीजें यहाँ पे पूछने लगता है, तो ये बजट में आ जाएगा। फिर देखिए गवर्नमेंट द्वारा जो स्कीम्स और जो प्रोग्राम्स जो अभी रिसेंटली चल रहे हैं उनसे रिलेटेड चीजें पूछेगा। तो बजट बेसिकली इसी पे फोकस्ड करके, बजट आपका लिंकअप रहता है Current Affairs के साथ, अगर आपका उधर है तो आप एकदम आराम से लीजिए। उसका देखिए राष्ट्रीय आय है ना, इस पे फोकस इनका रहता है, राष्ट्रीय आय। और एक आरबीआई जो है खास करके ये इंपॉर्टेंट एक है जिसको जोड़ लीजिएगा, मनी एंड बैंकिंग जिसको अगर हम बोले, यहाँ पे मनी एंड बैंकिंग यहाँ पे इसको डाल लीजिए, मनी एंड बैंकिंग, इसी से आपका जो है आरबीआई वगैरह यहाँ पे कवर अप हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारे पॉइंट्स इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है। और लास्ट में जो है देखिए इंडस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, इंडस्ट्री से रिलेटेड जिसको वैश्वीकरण वगैरह हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो ये इकोनॉमिक्स का पोर्शन हो गया, यहाँ से खास करके आप थोड़ा सा इस पे ध्यान दे लीजिएगा। अब पॉलिटी के पोर्शन पे हम लोग आ जाते हैं, ध्यान दीजिएगा भाई पॉलिटी के पोर्शन में। तो पॉलिटी में देखिए सबसे पहले तो पार्लियामेंट आप देख लीजिएगा, ठीक है, यानी कि संसद, ठीक है, संसद आपको अच्छे से देख जाना है, इंपॉर्टेंट है। एग्जीक्यूटिव देख लीजिएगा, कार्यपालिका, ठीक है, कार्यपालिका देख लीजिएगा, ठीक है ना। उसके बाद देखिए पंचायती राज और अर्बन लोकल बॉडीज जो है, ठीक है, यहाँ पे बीपीएससी का बहुत ही फोकस रहता है, बहुत ज्यादा पंचायती राज। और उसके बाद यहाँ हम बात करें, देखिए अर्बन लोकल बॉडीज, ठीक है, यहाँ पे बीपीएससी खास करके बहुत इनका फोकस रहता है, बहुत ज्यादा इनका फोकस रहता है बीपीएससी का। उसके बाद देखिएगा आपको यहाँ पे सिटीजनशिप देख लेना है, ठीक, सिटीजनशिप यहाँ पे देख लेना है, यानी कि जो हम बोलते हैं ना राष्ट्रीयता हमारी, ठीक है, राष्ट्रीयता। उसके बाद देखिए स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे अपने को देख लेना है, स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड काफी सारे क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे एक और पॉइंट देखना है, जुडिशरी का, ठीक है ना, जुडिशरी का यहाँ पे देख लेना है, क्योंकि इससे रिलेटेड काफी क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। और उसका देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट आपको देखना है, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट, ठीक। तो देखिएगा ये पॉलिटी में आपके जो ऊपर के जो तीन है वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा ही बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऊपर के तीन जो यहाँ पे ये पोर्शन है इसको वीवीआई करके लिख लीजिए। बीपीएससी का यहाँ पे काफी ज्यादा काफी ज्यादा फोकस रहता है। ये तीन पोर्शन को आपको अच्छे से कवर अप करना है, ऊपर के तीन को। जैसा कि मैंने पहले ही बोला था कि ऊपर से जो है घटते क्रम में हम लोग बढ़ेंगे, यानी ऊपर वाला वेरी इंपॉर्टेंट, उससे थोड़ा सा इंपॉर्टेंट, उससे थोड़ा सा कम, उससे थोड़ा सा कम, ऐसे करके।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है, ये जो मैंने आपको लगभग सैंतीस अड़तीस जो Topics बताए हैं, है ना, लगभग 37 टू 38 जो यहाँ पे मैंने Topics बताई हैं, अगर इसको आप लोग करते हो तो डेफिनेटली आपका एग्जाम बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्रैक होगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसका रिवीजन जो है आप लोग सिर्फ पढ़ के रखना नहीं है, इसका रिवीजन आप लोग जरा अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो I hope video आप लोगों को अच्छा लगा होगा, कमेंट करके जरूर बताइए video आप लोगों को कैसा लगा। video अच्छा लगा हो तो video को ज्यादा से शेयर करिए। Till then take care, bye bye and God bless you all.